नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। हार्दिक पांड्या को कप्तानी से हटा दिया गया। बड़ा बवाल मचा कि भाई साहब आखिर हार्दिक पांड्या को कप्तानी से क्यों हटा दिया, सूर्यकुमार यादव को कप्तानी क्यों दे दी गई। उसके पीछे की हालांकि वजह यह बताई गई कि भाई साहब हार्दिक पांड्या की फिटनेस को लेकर BCCI ने कदम उठाया। हार्दिक पांड्या क्योंकि छुट्टी पर रहते हैं, केवल टी ट्वेंटी खेलते हैं, फिटनेस उतनी बेहतर नहीं है, इसी वजह से BCCI ये का, आ, फैसला लेना चाहती थी कि एक ऐसा कप्तान हमें मिले जिसको आ, जि, मतलब जो छुट्टी ज्यादा ना ले, फिटनेस उसकी ठीक हो और टीम इंडिया की तरक्की के रास्ते में रोड़ा ना बने। इस तरीके की बातें BCCI के सामने आ रही थी, इसलिए सूर्यकुमार यादव को कप्तानी सौंप दी गई। यह भी कहा गया कि रोहित शर्मा ने अप्रोच किया था सूर्यकुमार यादव को, इसीलिए उनको कप्तानी सौंपी गई। इस तरीके की भी चर्चाएं थी। लेकिन अब एक और खबर सामने आई है। खबर यह है कि भाई साहब फिटनेस नहीं, पूरी टीम बगावत कर रही थी हार्दिक पांड्या की। हार्दिक पांड्या को लेकर एक टीम इंडिया पे सर्वे किया गया। दरअसल सभी खिलाड़ियों से यह पूछा गया कि हार्दिक पांड्या की कप्तानी और सूर्यकुमार यादव दोनों में से किसको कप्तान बनाया जाए, किस पर आप दोनों को लेकर क्या कहना चाहते हैं, दोनों में से किसे कप्तानी सौंपी जाए, टीम इंडिया के खिलाड़ियों से पूछा गया था। अब जब टीम इंडिया के खिलाड़ियों से ये बात पूछी गई, सवाल पूछा गया कि हार्दिक या फिर सूर्यकुमार यादव, तो खबर यह है कि टीम इंडिया के मौजूदा खिलाड़ियों में से ज्यादातर खिलाड़ियों ने सूर्यकुमार यादव का समर्थन किया। जी हां, सूर्यकुमार यादव का समर्थन किया और हार्दिक पांड्या की खिलाफत की है। यह बहुत सारे खिलाड़ियों की खबर है। अक्षर पटेल का तो बयान भी सामने आया है। मैं अक्षर पटेल का बयान आपको सुनाता हूं, उसके बाद में आप अंदाजा लगा लेना। अक्षर पटेल ने बताया, जब अक्षर से पूछा गया दोनों को लेकर, अक्षर ने बताया कि मैंने हाल ही में पांच मैचों की एक टी ट्वेंटी सीरीज खेली थी, जब वो कप्तान थे, सूर्यकुमार यादव को पीछे कप्तान बनाया था। मैं जानता हूं कि वो एक गेंदबाज के कप्तान है, वो गेंदबाजों को वो फील्ड देते हैं जो वो मानते हैं। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था, मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा बदलाव होगा। अब हम उनकी कप्तानी में खेलते हुए उनकी मानसिकता के बारे में जानेंगे। आप एक दौरे से किसी की कप्तानी का अंदाजा नहीं लगा सकते। जब हम और ज्यादा खेलेंगे तो हमें उनकी कप्तानी शैली के बारे में और ज्यादा पता चलेगा। जाहिर तौर पर सूर्यकुमार यादव को लेकर अक्षर पटेल का जो ये बयान है, ये बताता है कि केवल रोहित और गंभीर पर ही आरोप मत लगाइए कि इन दोनों ने हार्दिक को हटाया है। टीम इंडिया के खिलाड़ी भी हार्दिक को कप्तान नहीं बनाना चाहते थे। टीम इंडिया के बाकी खिलाड़ियों से भी जब पूछा गया है, एक सर्वे जब टीम इंडिया के खिलाड़ियों के साथ किया गया तो उस सर्वे में भी यह पता चला है कि भाई साहब हार्दिक पांड्या के साथ खुश नहीं है जो बाकी खिलाड़ी हैं, वो भी सूर्यकुमार यादव को कप्तान बनाना चाहते थे, वो भी सूर्यकुमार यादव के साथ खुश थे, उनकी कप्तानी के साथ खुश थे, क्योंकि एक सीरीज में सूर्यकुमार यादव कप्तानी कर चुके हैं टीम इंडिया की, और वो सीरीज टीम इंडिया जीती थी। कमाल की परफॉर्मेंस कप्तान के तौर पर सूर्यकुमार यादव की उस सीरीज में रही थी, इसीलिए उनकी तारीफ की जा रही है। तो केवल ये कह देना कि गंभीर ने हटा दिया, रोहित ने हटा दिया, ये भी गलत है। टीम इंडिया के खिलाड़ी भी हार्दिक पांड्या से नाराज थे, उनके खिलाफ बगावती हो गई थी। तो ये रिपोर्ट इस वक्त सामने आई है। अक्षर पटेल के बयान से साफ है कि टीम इंडिया के बाकी खिलाड़ी भी हार्दिक पांड्या को कप्तान के तौर पर पसंद नहीं करते थे। तो आपका इस खबर पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि वास्तव में हार्दिक पांड्या की जो पटरी बढ़ती जा रही, तेज रफ्तार से चल रही थी गाड़ी, वो अब डामाडोल है और करियर पर खतरा मंडरा रहा है, जिस तरीके की अब खबरें सामने आ रही है हार्दिक पांड्या को लेकर? और क्या आपको लगता है कि वास्तव में टीम इंडिया में हार्दिक पांड्या के खिलाफ बगावत शुरू हो गई है? कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.